हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम देखेंगे अभी जो पेपर हुआ है हरियाणा एसआई का 26 तारीख को Morning Shift का, उसके Answer Key. देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, शैवालों के अध्ययन को पूछा गया कि क्या कहा जाता है, तो शैवालों के अध्ययन को कहा जाता है फाइकोलॉजी। ठीक है, नेक्स्ट में पूछा गया कि कौन सा युग्म है जो सुमेलित नहीं है, तो आविष्कार और आविष्कारक दिए थे, तो प्रोटॉन का आविष्कार किसने किया था, रदरफोर्ड ने किया था, न्यूट्रॉन का चैडविक ने किया था और इलेक्ट्रॉन का जे जे थॉम्सन ने किया था। तो यहाँ पे फोटोन सही हो जाएगा, एच युगाबा, सी ऑप्शन। ठीक है, अगला है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य कर्मचारी आयोग का प्रावधान है, तो राज्य पूछे संघ पूछे दोनों ही किस में है, आर्टिकल 315 में है। ठीक है, ठीक, चलिए अगला देखिए, कौन से हरियाणा राज्यसभा का इनमें से सदस्य नहीं रहा है, तो हरियाणा में राज्यसभा से कितने सदस्य हैं, 5 है, तो इनमें से जो नहीं है वो है कुमारी शैलजा। ठीक है, अगला है इंग्लैंड केवल चुनावों के दिन में ही स्वतंत्र होता है, ये कथन किसका है, तो ये कथन है रूसो का। प्रत्यक्ष लोकतंत्र की ढाल किसे कहा जाता है, तो राइट आंसर रिकॉल रहेगा यहाँ पे, क्योंकि रेफरेंडम और प्लेबिसाइट एक ही चीज होती है, इनिशिएटिव भी जो है इनसे रिलेटेड होता है, तो ये तो अलग ही हो जाएगा वैसे भी, तो रिकॉल यहाँ पे करेक्ट रहने वाला है। नेक्स्ट देखिए, हरियाणा के किस जिले में विधायक पद आरक्षित जाति के लिए आरक्षित नहीं है, तो तीनों में ही नहीं है, ना पंचकुला ना दादरी ना फरीदाबाद, तो इनमें से सभी सही होगा। अगला है निम्नलिखित में से हरियाणा में सबसे बड़ी अनाज मंडी, सबसे बड़ी अनाज मंडी हरियाणा में कुरुक्षेत्र में है, तो कुरुक्षेत्र में यहाँ पर कौन सा आ जाएगा, लाडवा आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है गेहूं की फसल को बोते समय कितना तापमान चाहिए, तो गेहूं की फसल के लिए बुआई का पूछा यहाँ पे, तो 20 से 25 चाहिए होता है, तो 21 से 22 डिग्री सेल्सियस सही हो जाएगा। नेक्स्ट है हरियाणा कृषि विकास ग्रामीण विकास बैंक लिमिटेड कौन सी योजना अमल में नहीं लाई जा रही है, तो देखिए पशु आश्रय योजना भी है, किसानों के बच्चों को शिक्षा के लिए ऋण भी है, कृषि भूमि की खरीद भी है, संयुक्त कटाई नहीं है, तो डी ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट है अनुसंधान पूछा केंद्र इसमें हिसार में कि कहां पर खोला गया है, अच्छा ओके सॉरी कब खोला गया हिसार में, तो 7 जनवरी 1986 यहाँ पे करेक्ट होगा। डेट जरूरी थी क्योंकि 1986 यहाँ पे देख सकते हैं आप, दो ऑप्शन है। ठीक है, अगला है हरियाणा में बन संतोर किस जिले में स्थित है, तो राइट आंसर हो जाएगा बन संतोर है यमुनानगर जिले में। डैश और डैश की से आप कर्सर को एक रेखा के आदि या अंत में जो है पहुंचा सकते हैं, तो ये आप पहुंचा सकते हैं होम और एंड की से, तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट है कौन सा सॉफ्टवेयर है जो टेक्स्ट आधारित दस्तावेज जैसे न्यूज़लेटर या ब्रोशर बनाने के लिए यूज होता है, तो इसमें से ना तो स्प्रेडशीट होता है ना डीबीएमएस होता है। ठीक है, अब दो बचे यहाँ पे, या तो डेस्कटॉप पब्लिशिंग या फिर प्रेजेंटेशन प्रोग्राम। तो देखिए यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ तो यहाँ पे हो जाएगा डेस्कटॉप पब्लिशिंग का जो है यूज़ किया जाता है to making text related document like news letter और ब्रोशर, ठीक है। अगला है the generic word is related to some pieces of the hardware. तो जेनरिक वर्ड डिवाइस जो होता है ये रिलेट होता है to some piece of hardware, ठीक है। अगला है the backspace key omit the dash side letter of the cursor. Okay, backspace key किस लिए यूज करते हैं, किन अक्षरों को मिटाने के लिए, ये मैंने आपको की करवाई थी अभी लास्ट में ही, तो मैंने आपको बताया था लेफ्ट साइड में जब हम बाएं तरफ जो है चलते हैं उस तरफ हो जाएगा, ठीक है। ओके, आगे देखिए, individual user having their own desktop computers are connected to one or more centralised computer, these servers are called, तो इसको नेटवर्क सर्वर जो है बोला जाता है। Okay, dash bus join only CPU with RAM which contain memory address. अब यहाँ पे क्या कंटेन कर रही है, मेमोरी एड्रेस, तो कौन सी बस हो जाएगी, एड्रेस बस हो जाएगी। डाटा बस अलग होती है जो डाटा कंटेन करती है, ओके, और कंट्रोल बस फिर कंट्रोल करने के लिए यूज की जाती है, तो यहाँ पे एड्रेस बस हो जाएगा। आगे कह रहा है कि अगर हेल्प को कोड 5 से किया जाता है तो बेल को कोड किससे करेंगे, तो बेल का कोड यहाँ पे 4 हो जाएगा। ओके, और एक और चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, इसमें से 9 टू 10 क्वेश्चंस जो थे, आ, पेपर हुआ था, आ, पेपर का नाम था अभी शायद, आ, असिस्टेंट अकाउंटेंट का पेपर हुआ था 2 अगस्त को, ठीक है, 2 अगस्त को, आ, एचएससी का असिस्टेंट अकाउंट का पेपर हुआ था। लगभग 10 क्वेश्चन जो थे उसमें से पूछे गए हैं। ये इनफैक्ट ये रीजनिंग का क्वेश्चन भी वहीं से पूछा गया है। इसके अलावा कंप्यूटर के क्वेश्चन वहां से आए हैं और एक दो क्वेश्चन जैसे हरियाणा जीके के भी जो है वहां से, तो 10 से 12 क्वेश्चन जो है उस पेपर में से ऐसे के ऐसे डिटो लिए गए हैं, कोई चेंज नहीं है, ठीक है। ये इनफैक्ट ये क्वेश्चन भी जो था उसमें पूछा गया था, जर्मन विधानसभा की जो संघीय सभा होती है उसको क्या कहा जाता है, ये क्वेश्चन भी उसमें दिया हुआ था। तो राइट आंसर यहाँ पे रहेगा बुंडेस्टैग, ठीक है। अगला है ब्रिटिश काल के दौरान हरियाणा को पंजाब में कब कब जो इसका भाग बनाया गया, तो 1858 में बनाया गया। तो ये क्वेश्चन भी उसमें पूछा गया था पेपर में। नेक्स्ट वाला भी जो है उसमें पूछा गया था, on the web the base unit for every website और document which contain information is a web page हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट है 24, 36 और 40 का एलसीएम पूछा गया, तो आप इससे एलसीएम निकालेंगे तो 360 यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। कार्तिक संस्कृति समारोह का लक्ष्य किसको बढ़ावा देना है, तो मार्शल आर्ट और लोक कला, इसको जो है बढ़ावा देना है। तो यहाँ पर, अ, बी ऑप्शन जो है सही रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए किम्बरले किस लिए प्रसिद्ध है, तो किम्बरले जो है ये हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है भारतीय दंड संहिता जो है भारत में लागू कब की गई, तो 1860 जो है सही हो जाएगा। अ, वैसे इसकी शुरुआत 1862 से हुई थी, तो वो उन पे डिपेंड करता है कि वो किसको जो है सही मानेंगे, ठीक है। लेकिन, अ, आपको पता है इसके अकॉर्डिंग आया था 1860 के और लागू ये 1862 में होती 6 अक्टूबर 1862 को, तो वो अब उन पे डिपेंड करता है, तो कोई भी आंसर वो मान सकते हैं इनमें से। आगे है भारत का कोई नागरिक अगर उगांडा में हत्या कर देता है और यदि वह, सॉरी एक मिनट, हाँ ये रहा, यदि वह भारत में किसी स्थान पर पाया जाए तो क्या उसे हत्या के लिए विचारित और दोषी जो है सिद्ध किया जा सकता है, तो ये क्वेश्चन भी जो है हमने किया था।
तो यहाँ पे जो राइट आंसर होगा, तो यहाँ पे हाँ जो है इसका सही होना होना चाहिए, क्योंकि उसके पूरे उसमें जो PDF में अभी अगर ये क्वेश्चन वहाँ पे पुट किया गया है कि भारत में अगर कोई नागरिक उगांडा में हत्या करता है तो जहाँ पर वह पाया जाता है वहाँ पर उस पर जो है दोष सिद्ध जो है उच्चारित किया जा सकता है, ओके, या विचारित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने जम्मू कश्मीर से धारा 300 समाप्त करने का जो कानून था ये कब पास किया, ये पूछा गया है। तो ये हुआ था 5 अगस्त 2019 में, ठीक है। तो यहाँ पर 5 अगस्त 2019 इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब कोई अपराध किया जाता है तो कौन सी निम्नलिखित क्रिया को पुलिस अपराध की जांच में जो है अपनाती है? तो यहाँ पे देखिए, यह है एक पीड़ित से संबंधित और एक आरोपी से संबंधित कानून, तो दोनों जो है हो जाएंगे यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट है पुलिस एक्ट निर्माण कमेटी के अध्यक्ष। तो देखिए ये एक्ट जो ये निर्माण ड्राफ्ट कमेटी बनी है 2005 में जब बनी थी तो आ, इसके जो अध्यक्ष बने वो बने श्री सोली सोराबजी, ठीक है। अगला देखिए, इनमें से कौन भारत का राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नहीं रहा, इसमें पूछा गया जो नहीं रहा गया। ओके, अजित डोभाल भी रहे, ठीक है, इसके अलावा शिवशंकर मेनन भी रहे और जे एन दीक्षित भी रहे। टी एन शेषन थे जो राष्ट्रीय सुरक्षा सुरक्षा सलाहकार जो थे नहीं रहे थे, ठीक है। अगला है ऑपरेशन मुस्कान जो है ये कब शुरू की गई? ऑपरेशन मुस्कान शुरू किया गया था 2015 में, ठीक है। आगे है वेल्लथोल नारायण मेनन किस प्रकार की भारतीय नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार थे? तो ये थे कथकली के। डी ऑप्शन यहाँ पे कथकली सही रहेगा, तो डी जो है कथकली सही हो जाएगा। अगला है, एक परिवार में पिता ने केक का एक बटा चार हिस्सा लिया जो कि अन्य प्रत्येक सदस्य द्वारा लिए गए हिस्से का तीन गुना है। तो इसमें जो है कुल सदस्यों की संख्या पूछी थी तो वो दस हो जाएगी, टेन जो है यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के थानेसर में पाई जाने वाली भारी मिट्टी क्या कहलाती है? यहाँ पर क्या पूछी, आ, पाई जाने वाली भारी मिट्टी, तो राइट आंसर देखिए क्या हो जाएगा, तो राइट आंसर इसमें नेली हो जाएगा, ठीक है। महमूद गजनवी ने हरियाणा के थानेसर में जो है 1014 ईस्वी में जो था आक्रमण किया था। अब यहाँ पे पूछा dark adaptation time increase due to the deficiency of किसकी कमी से होता है? तो अंधकार अनुकूलन समय ये विटामिन ए की कमी से होने वाले लोगों में बढ़ जाती है। हरियाणा के पंचकुला जिले में IT park, IT park जो था 2008 में जो थी स्थापित किया गया था। नेक्स्ट है सूचना का अधिकार अधिनियम। अब देखिए 15 जून सही है, लेकिन 2005 में, लेकिन 2005 में भी इसमें दो डेट दी गई है, 19 मार्च और 15 जून, तो 15 जून 2005 इसमें सही रहेगा। हितेश की आयु 40, रोनी की इतनी थी, तो कितने वर्ष पहले दोनों की आयु का अनुपात करना था? तो 40 प्लस एक्स और 60 माइनस एक्स, सॉरी, क्योंकि पहले बताना और बटे तीन पाँच बटे पाँच एंड then cross multiply करनी थी, तो ये 10 वर्ष पहले का जो है आ जाएगा, ठीक है, 10 जो है इसमें सही रहेगा।
ठीक है, दस वर्ष पहले। आगे है, इसमें पूछा गया यदि सफेद को नीला, इस तरीके के क्वेश्चन में लास्ट में हमें देखना होता है। ये कह रहा है कि आ, तो मानव रक्त का रंग क्या होता है? हमें पता है मानव रक्त का रंग कैसा होता है, लाल होता है, तो लाल को क्या कहा जा रहा है? पीला कहा जा रहा है, तो पीला यहाँ पे करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए अगला है, एक आदमी के पास कुछ मुर्गियां और गायें हैं, अट्ठा अड़तालीस पैरों की संख्या ये इस तरीके से दिया गया है, तो इसको किस तरीके से कर सकते हैं आप? नंबर ऑफ काव ले लीजिए एक्स, नंबर ऑफ हैंड्स ले लीजिए वाई, फिर एक्स प्लस वाई यानी कि हेड से अगर हम बात करेंगे तो हेड तो एक ही रहेगा, ये फोर्टी एट हो जाएगा, पैर जो है एक के चार होते हैं, एक के दो, तो four x plus two y equal to one forty eight, तो इस तरीके से सॉल्व करना था इसको। तो यहाँ पे बाईस तो काव निकलेंगी और छब्बीस हैंड्स आएंगे, तो यहाँ पे मुर्गियों की संख्या पूछी ट्वेंटी सिक्स हो जाएगी। सौ तक की सभी विषम संख्याओं का योगफल पूछा है, तो इसमें देखिए सौ तक विषम संख्याएं कितनी हो जाएंगी, सौ बटे दो कर दीजिए पचास, और पचास का स्केयर यानी कि एन का स्केयर करते हैं विषम संख्याओं का योगफल निकालने के लिए, तो पच्चीस सौ आ जाएंगे। हरियाणा में हाल ही में कौन सा वन महोत्सव मनाया गया? तो बहत्तरवां बनाया गया। किस क्रिकेटर को राजीव गांधी खेल रत्न सम्मानित? तो अभी जो दिया गया दो हज़ार बीस के लिए ये रोहित शर्मा को दिया गया है, लेकिन विराट कोहली को भी मिल चुका है, तो अब वो उन पर डिपेंड करता है कि वो किसके अकॉर्डिंग इसका आंसर मानेंगे। ठीक है, तो तीनों में से कोई भी, सॉरी, या तो सी मान सकते हैं या ए मान सकते हैं। ठीक, हरियाणा के गठन के समय जिलों की संख्या सात थी। आरबीआई के गवर्नर अभी कौन है प्रेजेंट में? तो शक्तिकांत दास जो है गवर्नर है। हरियाणा में राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कितनी आर्द्र भूमियों को मान्यता दी गई? तो ये मैंने आपको करवाया भी था नेशनल में भी और हरियाणा में भी। तो हरियाणा के दो थे, वैसे चार को मान्यता दी गई थी, दो गुजरात के थे और दो हरियाणा के थे। हरियाणा के कौन से थे? एक झज्जर का था, ठीक है, और एक गुरुग्राम वाला था, तो उनको दी गई थी। एलिफेंटा गुफा मंदिरों का निर्माण किसके समय पर हुआ था, ये पूछा गया है, तो राष्ट्रकूटों के जो है आ, समय पर इसका निर्माण हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट है विजयनगर साम्राज्य के खंडहर कहां पर मिले थे? तो हम्पी में मिले थे। अगला देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद मुगल शासक बहादुर शाह जफर को कहां पर निर्वासित किया गया था? तो म्यांमार, रंगून उनको भेजा गया था, म्यांमार हो जाएगा। थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय भारत में कहां पर स्थापित किया गया था? ओके, कहां पर स्थापित किया गया था? तो राइट आंसर हो जाएगा बंबई में। देखिए इसमें नहीं, सॉरी एक मिनट, बंबई में जो था इसका मुख्यालय लाया गया था, ठीक है, न्यूयॉर्क से मुंबई लाया गया था 1879 में, और अठारह सौ बयासी में मद्रास के पास अडियार में जो था सोसाइटी का मुख्यालय जो था स्थापित किया गया था। ठीक है, तो अब मे भी इसमें से वो आंसर किसको माने, तो इसका आंसर अडियार ही होना चाहिए, क्योंकि अभी जो मुख्यालय है इसका अभी वो प्रेजेंट में यहीं पर है। ठीक है, तो स्थापना देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी की मैडम ब्लावात्स्की ने कोलकाता में की थी, लेकिन इसका जो मुख्यालय था वो यहीं पर स्थानांतरित किया गया था अडियार में, तो इसका आंसर डी ही आना चाहिए। ठीक है, जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद किसने सर की उपाधि वापस कर दी थी? तो सर सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइनटीन नाइनटीन में, उन्नीस सौ उन्नीस में। ठीक, नेक्स्ट है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर बनी सेलुलर जेल अब किस महापुरुष के नाम पर जो है इसका नाम रखा गया है? यहाँ पे पूछी गई किसकी, जो सेलुलर जेल है वहाँ उसका नाम किस पर रखा गया है, ठीक है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो होना चाहिए वो वीर सावरकर होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जो द्वीप थे अंडमान में उसका नाम सुभाष चंद्र बोस के नाम पर किया गया है। ओके, तो जेल का नाम वीर सावरकर जो है सही हो जाएगा। हरियाणा में राय बहादुर खिताब से कौन सम्मानित हुआ था? तो राव तुलाराम को जो था किया गया था सम्मानित। ओके, नेक्स्ट है, हरियाणा के ब्रह्म सरोवर को किस विभूति ने लघु लघु महासागर कहा है? तो अबुल फजल ने। मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हरियाणा को के किस स्थान पर हराया था? तो तरावड़ी में हराया था। दोनों युद्ध तराइन में हुए थे। इनमें से कौन हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे? देखिए महावीर लाल भी रहे, जयसुख लाल हाथी भी रहे और परमानंद भी रहे। तो यहाँ पे आंसर आचार्य देवव्रत होगा, क्योंकि ये थोड़ा सा कंफ्यूज करने के लिए नाम रखा गया देवव्रत। जो पहले थे बंडारू दत्तात्रेय से वो सत्यदेव नारायण आर्य था उनका नाम। ओके, महावीर प्रसाद भी जो है रहे हैं और जयसुखलाल हाथी भी रहे, परमानंद भी रहे। तो यहाँ पर आचार्य देवव्रत इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन बी। ठीक है, निम्न में से हरियाणा राज्य के संबंध में कौन सा गलत है? बाजी भगत हरियाणा के थे, ये सही है। वीके सिंह का जन्म भी हरियाणा में हुआ था और अरविंद केजरीवाल भी हरियाणा से थे। तो गुलाब चंद कटारिया ये हरियाणा से नहीं, ये राजस्थान से बिलोंग करते हैं, मे बी इनका जन्म उदयपुर में हुआ था। ठीक है, तो सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट रहेगा। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य की घटना पर बनी एक फिल्म है एन एच टेन, उसमें जो है अभिनेत्री कौन थी? तो अनुष्का शर्मा थी, तो फर्स्ट ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के पिता जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे उनका जो है नाम पूछा गया, तो एस आर बोम्मई जो है उसका नाम हो जाएगा। 61 का जो रहेगा एस आर बोम्मई। भारत के लिए विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जो है ये प्रिया मलिक ने जीता है। बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है? तो पुरसला वेंकटा सिंधु है, फर्स्ट ऑप्शन। खेला होबे किस राज्य का चुनाव प्रसिद्ध चुनाव में प्रसिद्ध हुआ? तो ये अभी पश्चिम बंगाल के जब चुनाव हुए थे तब प्रसिद्ध हुआ था। आकाशवाणी के निर्देशक कौन हैं? तो अभी अगर प्रेजेंट की बात करें तो वो हैं वेणुधर रेड्डी हैं, सी ऑप्शन। ओके, हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी। खदरी जो है देखिए गांव है यमुनानगर में और ये खादर क्षेत्र के कारण इसका पड़ा है, जाति का नाम नहीं है ये और ना ही गोत्र का नाम है। ठीक है, गांव का नाम आप इसको कह सकते हैं, गांव का नाम है, वो ऑप्शन में गांव का नाम नहीं दिया तो खादर क्षेत्र कारण इसका सही हो जाएगा। हरियाणा में गौ सेवा आयोग के अध्यक्ष अगर अभी बात करें तो श्रवण कुमार गर्ग हैं, भानीराम मंगला जो थे पहले थे। हरियाणा के राज्यपाल बंडा बंडारू दत्तात्रेय ये किस क्रम में हैं? तो ये सत्तरवें क्रम के जो है राज्यपाल हैं। ठीक है, हरियाणा राज्य में कौन ऐसे मंत्री हैं जिनका संबंध हरियाणा से है इनमें से? ओके, उत्तराखंड राज्य के मंत्री हैं जिनका संबंध हरियाणा से है। एक मिनट, ओके, इसमें से देखिए गणेश जोशी, सतपाल महाराज और ये तो नहीं है स्वामी यतीश्वरानंद, मे बी बिशन सिंह हो सकता है, मे बी इस, बट इसमें डाउट है अभी भी, ठीक है, तो डी ऑप्शन हो सकता है क्योंकि बिशन सिंह अगर हम देखें तो डी ही होना चाहिए, आ, बाकी दो तो नहीं है, ये तीन तो नहीं है, ठीक है। हरियाणा के ऐसे कौन सांसद है जिनके पिता की मृत्यु हाल ही में हुई है? तो वो हैं अरविंद शर्मा। हरियाणा के गृह मंत्री की प्रमुख विशेषता क्या है? तो वो अविवाहित है, ये उनकी प्रमुख विशेषता है। अनिल विज की बात हो रही है यहाँ पे, तो गृह मंत्री अनिल विज ही हैं, तो वो क्या है? अविवाहित हैं। नेक्स्ट है, इनमें से कौन भारत के गृह मंत्री नहीं रहे हैं पूछा है, तो उमाशंकर दीक्षित, चरण सिंह और इंदिरा गांधी जो है गृह मंत्री रहे हैं, तो जो नहीं रहे हैं वो है जगमोहन, ठीक है, तो जगमोहन हो जाएगा। भारत सरकार के गृह मंत्रालय का मुख्यालय कहाँ पर है? तो ये राइट आंसर हो जाएगा नॉर्थ ब्लॉक में है। ऐसी कौन सी नेता है जो पहले गृह मंत्री रही और बाद में जो है प्रधानमंत्री बनी? तो वो हो जाएंगे इंदिरा गांधी, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन जो है सही रहेगा। ओके, इनमें से कौन हरियाणा का पुलिस अधिकारी इसमें पूछा नहीं है, not a police, तो राइट आंसर इसका हो जाएगा मोहम्मद शाहीन। बकरी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? तो कैपरा एग्रोगस हिरिकस। हरियाणा में कौन सा जिला विधावित रूप से एक पुलिस जिला है? तो वो हो जाएगा हांसी जो है पुलिस जिला है। एक मिनट, इसमें ये देखिए हरियाणा के पुलिस अधिकारी मोहम्मद शाहीन है, ये फरीदाबाद में थे तैनात, ठीक है, और हामिद अख्तर भी रहे हैं। इसके अलावा हामिद अख्तर जो थे ये अम्बाड़ा के एसएसपी थे, एसएसपी हैं अभी भी I think, ठीक है, एसएसपी हैं अभी भी हामिद अख्तर। और यहाँ पे एक और नाम है मोहम्मद अकील और ओपी सिंह, ओपी सिंह भी रहे हैं, और मे बी इसका आंसर मोहम्मद अकील हो जो है सही होना चाहिए, बट ये भी नहीं है क्योंकि मोहम्मद अकील का नाम भी जो है अभी था आ, पंचकुला में जो था इन्हें किसी पद पर नियुक्त किया गया था। वेट, हाँ, मोहम्मद अकील को हाँ महानिदेशक जेल हरियाणा नियुक्त जो था किया गया था पंचकुला में, तो मोहम्मद अकील भी थे आ, अभी। और बात करें ओपी सिंह में भी, ओपी सिंह इसका राइट आंसर जो है हो सकता है, बट तीनों थे ये मोहम्मद शाहीन, हामिद अख्तर और मोहम्मद अकील। अभी लेटेस्ट में अगर हम देखें तो न्यूज़ में है। ओके, और मोहम्मद शाहीन मैंने आपको बताया फरीदाबाद से थे, तो ये भी होने चाहिए, ठीक है। तो मे बी ओपी सिंह जो है नहीं होगा यहाँ पे।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, ये हो गया था। Haryana police की भर्ती में पीएसटी शब्द का अर्थ पूछा तो फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। Haryana police शिकायत प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन हैं? ओके, नवराज संधू हैं। हरियाणा के किस भूतपूर्व डीजीपी की मृत्यु हाल ही में हुई है? ओके, अभी हाल ही में मृत्यु हुई है, तो वैसे इनमें से एक दो की तो पहले ही हो चुकी है, तो अभी अभी हमें बतानी है कि आ, हाल में किसकी मृत्यु जो है इनमें से हुई है। तो इसमें थोड़ा सा डाउट है, ये छोड़ दीजिए। Haryana police का मोटो है सेवा, सुरक्षा और सहयोग, ये हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, परमेश्वर में कौन सा समास है? परमेश्वर में समास पूछा कौन सा है, तो इसमें हो जाएगा कर्मधारय समास। जिस शब्द के कई सार्थक खंड हो सके, जिसके खंड हो सके उसे क्या कहते हैं उसको? ओके, इसने पूछा सार्थक खंड हो सके तो उसको यौगिक बोल सके, यानी कि जो भी दो खंड होंगे उसका कोई ना कोई मीनिंग होगा दोनों का, यौगिक। मुहावरे का अर्थ बताइए, छछुंदर के सिर में चमेली का तेल। ओके, राइट आंसर हो जाएगा अयोग्य व्यक्ति को उच्च पद मिलना। ठीक, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें विशेषण पूछा कौन सा है, तो सी परिमाणवाचक जो है सही हो जाएगा, लीटर। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द कर का अर्थ नहीं है? तो कर का मतलब क्या होता है? आ, टैक्स भी होता है, हाथ भी होता है और किरण भी होता है, कर्म नहीं होता। विश्वामित्र का संधि विच्छेद पूछा गया तो देखिए विश्व जमा मित्र जो है यहाँ पे सही हो जाएगा, विश्व अ जमा ई, आ बन गया यहाँ पे विश्वामित्र। ठीक है, नेक्स्ट है, एक मिनट, हाँ 87 के बाद है 88। Choose the correct preposition, she was married dash in early age, तो राइट आंसर हो जाएगा she was married in an early age, in आ जाएगा। His horse run dash of all in the group, तो राइट आंसर रहेगा यहाँ पे his his horse run slowest of all in the group. अगले में देखिए एरर फाइंड आउट जो है करनी थी, आ, इसमें देखिए we are happy that our prime minister with the members of his cabinet, with the member of his cabinet, ये बी ऑप्शन सही रहेगा इसमें। डू यू वांट हेल्प, तो do you want any help होना चाहिए था, नन ऑफ these जो है यहाँ पे सही हो जाएगा। Okay, dash knowledge is a dangerous thing, तो कैसी knowledge, a little knowledge is dangerous thing. ठीक है, इसमें आगे क्वेश्चन है, एक विद्यार्थी से किसी संख्या का पाँच बटे सोलह गलत करने को कहा, लेकिन उसने एक संख्या से जो है पाँच बटा छः ज्ञात कर लिया, तो इसका उत्तर सही उत्तर से ढाई सौ अधिक था, तो दी गई संख्या इसमें ज्ञात करनी पूछी गई थी। एक मिनट, हाँ अगला ये था, ठीक है, तो यहाँ पे जो राइट आंसर रहेगा इसको सॉल्व करने के बाद वो फोर एट्टी जो है आएगा। फिर ये दस प्रतिशत वृद्धि करने पर था, तो दस प्रतिशत वृद्धि कीजिए और नीचे वन बाई टेन कर लीजिए, तो ये नौ से एक बटे ग्यारह परसेंट यहाँ पे राइट आएगा। अगला में चौबीस साठ एक सौ बीस दो सौ दस दिया था, तो अगली क्वेश्चन पूछी थी, अगली क्या होगी, तो तीन सौ छत्तीस आ जाएगी। ठीक है, ओके, इसमें six into six plus zero करके कुछ किया गया था। अगला है, कौन सी भिन्न संख्या सबसे छोटी है? इनमें से जो सबसे छोटी थी वो बतानी थी। अब आप इसको करके भी देख सकते हैं कि कौन सा जो है सही है। तो यहाँ पे सबसे छोटी जो है फोर्टीन बाई नाइनटीन जो है सबसे छोटी आ जाएगी, क्योंकि अगर मैं ट्वेल्व बाई थर्टीन करती हूँ तो ये आएगा ज़ीरो पॉइंट नाइन टू, ठीक है। अगर मैं करती हूँ फोर्टीन बाई नाइनटीन तो ज़ीरो पॉइंट सेवन थ्री होगा। अगर मैं करूँ सेवनटीन को किसी ट्वेंटी वन से डिवाइड तो ज़ीरो पॉइंट एट आएगा। तो देख सकते हैं यहाँ पे नौ, यहाँ पे आठ है। और लास्ट हमारा बचा ट्वेंटी फाइव को अगर मैं डिवाइड करती हूँ ट्वेंटी सिक्स से तो ज़ीरो पॉइंट नाइन सिक्स, इसीलिए सेवन थ्री वाला सबसे छोटा हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से five one two three four में क्या जोड़ा जाए जिससे वह नौ से भाज्य बन जाए। मीन्स हमें इस नंबर में ये जोड़ना था कि नौ से भाज्य बन जाती। तो मैं अगर इसमें तीन को ऐड करती हूँ तो क्या हो जाएगा, वो पूरा उससे डिवाइड होना चाहिए। तो ये five one two three seven हो जाती। क्या ये नौ नाइन से पूरी डिवाइड है, नौ पंजे पैंतालीस, ठीक है, और नौ छिक चौवन, यहाँ पर छः और दो आठ बचेगा, नौ निम इक्यासी हो जाएगा और नौ तीस सत्ताईस हो जाएगा, पूरा जा रहा है तो तीन हो जाएगा। ओके, ध्वनि तरंग का वेग सबसे अधिक दर उसमें होता है, सॉरी ठोस में, तो यहाँ पर ठोस जो है राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, जो स्पीड ऑफ साउंड वेव होती है वो मैक्सिमम होती है सॉलिड में। कौन सा जीवाश्म ईंधन इसमें से नहीं है, नॉट ए फॉसिल फ्यूल, तो वुड जो है सही हो जाएगा, लकड़ी जो है ये फॉसिल फ्यूल नहीं है। ठीक है, ओके, अगला है कंकाल की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है, तो फीमर होती है, तो सी ऑप्शन इसमें करेक्ट होगा। तो ये थी कंप्लीट Answer Key। Thank you so much.